नमस्कार दोस्तों, UpscMaster में आपका स्वागत है। मित्रों, ये जो प्लेलिस्ट है इसमें हम चर्चा कर रहे हैं राष्ट्रीय आंदोलन पर, और चर्चा का जो मुख्य विषय चल रहा है वो है राष्ट्रवाद और उसके उदय के कारण। इसमें उदय के कारणों में देसी कारकों पर या कारणों पर हमने चर्चा कर ली थी। सबसे पहले हमने जान लिया था धार्मिक व सामाजिक सुधार आंदोलन क्या थे। उन्नीस बीस वीडियो है वो सारी की सारी अपलोड कर दी गई है, पीछे आप देख सकते हैं। अब विदेशी कारक जो है राष्ट्रवाद के उदय के, उनमें एक मेजर पार्सन है या मेजर कारण है लिंटन की भारत विरोधी नीतियां, जिन पर इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। चलिए आइए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। मेरा नाम है मनोज तोषीयान और आप मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। देखिए मित्रों, जो लिंटन था या लिंटन प्रथम था, यह भारत का वायसराय रहा था अठारह सौ छिहत्तर से अस्सी के मध्य। इसकी नियुक्ति की थी जो रूढ़िवादी सरकार थी उसके प्रधानमंत्री बेंजामिन डिजरायली ने, अर्थात इसी के ये चमचा बन के भारत में आया था। और इसका जो पूरा नाम था वो था रॉबर्ट बुलवेल लिंटन एडवर्ड। यह जो है सबसे ज़्यादा विद्वान वायसराय था और ओवेन मेरेडिथ के नाम से कविताएं भी लिखता था। इसकी दो कविताएं प्रसिद्ध हैं, सबसे पहली है वांडरर और दूसरी है ल्यूसाइल। देखिए, इसने अपने कार्यकाल के दौरान अनेक भारत विरोधी कार्य किए जिससे भारत में राष्ट्रवाद का मार्ग तेजी से प्रशस्त हुआ। वह जो भारत विरोधी कार्य थे वो इस प्रकार हैं। देखिए, सबसे पहले अठारह सौ छिहत्तर से अठहत्तर के मध्य जो है भारत अकाल से पीड़ित रहा। यहाँ इसने भारतीयों का सहयोग करने के बजाय अठारह सौ सतहत्तर में दिल्ली दरबार का आयोजन किया। नेक्स्ट इसका भारत विरोधी कार्य रहा आयात शुल्क में कमी। नेक्स्ट द्वितीय अफगान युद्ध जो इसने अठारह सौ अठहत्तर से अस्सी के मध्य लड़ा। और इसका जो सबसे जो भारत विरोधी कार्य माना जाता है वह है वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट जो इसने अठारह सौ अठहत्तर में पारित किया। इसके अलावा भारतीय शस्त्र अधिनियम और अंत में वैधानिक लोक सेवा आयोग। चलिए आइए शुरू करते हैं इन सभी भारत विरोधी कार्यों पर एक के बाद एक करके चर्चा। देखिए, सबसे पहले हम देखें अकाल के दौरान दिल्ली दरबार का आयोजन। देखिए, ऐसा नहीं है कि अकाल लिंटन के शासनकाल में ही या अंग्रेजों के शासनकाल में ही पहली बार पड़े। सबसे पहली बार उल्लेख मिलता है भारतीय इतिहास में मौर्य काल के दौरान। चंद्रगुप्त मौर्य के दौरान एक अकाल पड़ा था और चंद्रगुप्त मौर्य जो है उस अकाल से निपटने में असमर्थ रहा था। और ऐसा इतिहासकार मानते हैं कि इसी वजह से चंद्रगुप्त मौर्य ने कर्नाटक में श्रवणबेलगोला नामक स्थान पर जाकर संलेखना विधि से अपना जो प्राण है वो त्याग दिए थे। अब देखिए, प्राचीन भारत और मध्यकालीन भारत में भारत में अकाल पड़े हैं। मध्यकाल में यहाँ अकाल देखने को मिले हैं, परंतु इन अकाल में और जो ब्रिटिशर्स के दौरान यहाँ अकाल पड़े उनमें मेन डिफरेंस यह है कि आधुनिक काल अर्थात ब्रिटिशर्स का जो पीरियड चल रहा था, यहाँ अकाल का प्रभाव ज़्यादा देखा गया। क्यों? क्योंकि अंग्रेज अकाल के दौरान या ऐसी जो दुर्घटनाएं घटती थी, प्राकृतिक आपदाएं आती थी, भारतीयों का कोई सहयोग नहीं करते थे। जबकि इससे पूर्व के जो शासक थे, चाहे वो प्राचीन काल के रहे हों या मध्यकाल के रहे हों, वे जो है जनता का सहयोग किया करते थे। देखिए, समय था अठारह सौ छिहत्तर का और छिहत्तर से अठहत्तर के मध्य जो है वो भारत में जो साउथ इंडिया था, स्पेशली मुंबई, मद्रास, मैसूर, हैदराबाद और कुछ हिस्सा जो है मध्य भारत का, यहाँ जो है भीषण अकाल पड़ा था। और ऐसा माना जाता है कि इस ग्रेट फेमाइन में लगभग 50 लाख लोग काल कवलित हो गए थे। अब देखिए, जो लिंटन था, लिंटन ने अकाल की तरफ कोई ध्यान नहीं दिया। इसने जो है 1876 में राज उपाधि अधिनियम पारित किया और इस राज उपाधि अधिनियम के तहत जो है 1877 में ब्रिटिश महारानी विक्टोरिया को केसर ए हिंद की उपाधि से सम्मानित करने के लिए दिल्ली दरबार का आयोजन किया। अब देखिए, दिल्ली दरबार का आयोजन किया, इस पर पानी की तरह पैसा बहाया गया। यह वो समय था जब भारतीयों को सहयोग की अपेक्षा थी ब्रिटिश सरकार से। ब्रिटिश सरकार जो है यदि सहयोग करती तो अकाल का प्रभाव कुछ कम हो सकता था, परंतु ऐसा नहीं किया गया। देखिए, अब क्या, अब इससे जो है भारतीयों में एक आक्रोश ने जन्म लिया। अब देखिए, फिर भी जो है लिंटन ने एक लीपापोती करने के लिए 1878 में जॉन रिचर्ड स्ट्रेची की अध्यक्षता में एक अकाल आयोग का गठन किया। अब इस अकाल आयोग ने यह सुझाव दिया कि प्रत्येक प्रांत में अकाल से निपटने के लिए एक अकाल जो है अकाल कोष का गठन किया जाना चाहिए, परंतु इस प्रकार का कोई कोष जो है गठित नहीं किया गया। नेक्स्ट देखिए, आयात शुल्क में कमी, इसका दूसरा भारत विरोधी कार्य था। देखिए, सर्वविदित है कि यह जो दौर था इसमें जो इंग्लैंड था, इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति बहुत तेजी से चल रही थी और औद्योगिक क्रांति तभी बने रह सकती थी तब कच्चे माल की प्रॉपर आपूर्ति हो, कच्चा माल मिले और दूसरा जो है इसको एक मार्केट मिले, मंडी मिले। तो अंग्रेजों ने भारत को कच्चे माल का आपूर्तिकर्ता और तैयार माल का एक मार्केट के रूप में जो है डेवलप किया। अब इसी के चलते लिंटन ने मुक्त व्यापार नीति अपनाई और भारत को मार्केट के रूप में तब्दील करने के लिए किया कि 29 वस्तुओं से जो है आयात कर समाप्त कर लिया। इंपोर्ट ड्यूटी जो लगती थी इंग्लैंड से भारत में समाज सामान भेजने के लिए, उसको समाप्त कर दिया गया। इसके अलावा भारत में अपने आप ही सूती वस्त्र बहुत ज़्यादा मात्रा में बनाए जाते थे, देसी बुनकर थे, यही उनके रोजगार का एकमात्र साधन था।
अब लिंटन ने किया कि जो इंग्लैंड से भारत में आने वाले सूती वस्त्र थे उनसे जो है 50 परसेंट आयात कर समाप्त कर दिया। इसका प्रभाव पड़ा कि जो देसी बुनकर थे वो नष्ट होने की कगार पर आ गए। कारण क्या था कि उनके बनाए हुए जो वस्त्र थे, अंग्रेजों के बनाए हुए जो वस्त्र होते थे वो उच्च क्वालिटी के थे, सस्ते भी थे, जबकि भारत में जो चरखा चलता था, खादी थी, वो वस्त्र थोड़ा दिखने में डफ होते थे और थोड़ा सा ज़्यादा कॉस्टली होते थे। यही वजह है कि जो कस्टमर था वो अंग्रेजों के सामान को खरीदता था और ये देखने को मिला कि जो न जो बुनकर थे, बुनकर धीरे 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 नष्ट हो गए और एक समय ऐसा आया कि वो जो है विलुप्त हो गए। नेक्स्ट देखिए, इसका एक और भारत विरोधी कार्य है, वह है भारतीय भाषा समाचार पत्र अधिनियम अर्थात वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट 1878। देखिए लिंटन के इन कार्यों की जो आलोचना थी वो देसी प्रेस बहुत जोरों शोरों से कर रही थी, मतलब मुक्त कंठ प्रशंसा की, मतलब आलोचना की जा रही थी लिंटन की देसी प्रेस द्वारा। इसलिए देसी प्रेस का गला दबाने के लिए लिंटन ने ये किया कि जो देसी भाषा में छपने वाले पत्र थे उन पर जो है पूर्णतः प्रतिबंध लगा दिया। देखिए चूंकि जो प्रेस होती है, प्रेस होती है गला, माउथ होता है, मुंह होता है, और इस एक्ट के द्वारा उस पर जो है प्रतिबंध लगा दिया गया था, इसलिए इस अधिनियम को जो है मुंह बंद करने वाला अधिनियम भी कहा जाता है। देखिए इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है ये कि सोम प्रकाश जो है बंगाल में बांग्ला भाषा में छपता था, अब ये जो है अगले दिन भी बांग्ला भाषा में ही आ गया, तो इसको जो है पूर्णतः प्रतिबंधित कर दिया गया, जबकि अमृत बाजार पत्रिका जो है वो बांग्ला से रातों रात जो है अंग्रेजी भाषा में तब्दील हो गई। नेक्स्ट देखिए इंपॉर्टेंट है। अब देखिए भारतीयों में जो राष्ट्रवाद था, राष्ट्रवाद तेजी से बढ़, मतलब तेजी से राष्ट्रवाद का विकास हो रहा था और भारतीय जो है लगातार उग्र होते जा रहे थे। अब 1878 से पहले स्थिति क्या थी कि भारतीय जो है आर्म्स रख सकते थे। अब इस आर्म्स का अंग्रेजों को कोई नुकसान ना हो जाए, उनको कोई हानि ना हो जाए, इसलिए लिंटन ने जो है इसी को ध्यान में रखते हुए भारतीय शस्त्र अधिनियम 1878 अर्थात इंडियन armsact 1878 पारित किया। इसके लिए कर दिया गया कि जो भारतीय हैं बिना लाइसेंस के हथियार नहीं रख सकते हैं और यदि वह ऐसा करेंगे तो यह जो है एक दंडनीय अपराध होगा। हालांकि इसके कुछ अपवाद भी थे, यूरोपियंस बिना लाइसेंस के अस्त्र शस्त्र रख सकते थे, एंग्लो इंडियन बिना लाइसेंस के अस्त्र शस्त्र रख सकते थे और सरकारी अधिकारी जो थे वह भी बिना लाइसेंस के अस्त्र शस्त्र रख सकते थे। नेक्स्ट देखिए इंपॉर्टेंट है। अब लिंटन का यह भी भारत विरोधी कार्य ही है, वह है second second Anglo Afghan war 1878 to 80, द्वितीय अफगान युद्ध। अब देखिए स्थिति क्या है कि रूस और इंग्लैंड जो बढ़ती हुई शक्तियां थी वो पूरब में अपने साम्राज्य के विस्तार करने के लिए जो है एक दूसरे का एक दूसरे की प्रतिद्वंदी थी।
अर्थात कंपटीटर थी। अब देखिए जो इंग्लैंड में पार्टी थी कंजर्वेटिव, उसको जो है वो ये उसका ये उसको डाउट बना हुआ था या उसका ये मानना था कि रूस जो है अफगानिस्तान से होकर भारत में अपना प्रभाव जमा सकता है। मतलब कंजर्वेटिव पार्टी के जो डिजरायली जो नेता थे, मुख्य नेता उस दौरान होते थे, तो उनका यही मानना था कि अफगानिस्तान से होते हुए भारत को जो है खतरा है, चुनौती मिल सकती है। इसलिए जो डिजरायली थे, डिजरायली ने अपने चमचे को, जिनको मैं कह रहा हूँ लिंटन, और लिंटन को ये आदेश दिया कि वो जो है ये अफगान युद्ध लड़े अपने साम्राज्य के विस्तार हेतु और रूस को जो है वहाँ से वापस हटाए। तो इसलिए जो है लिंटन ने इसी के कहने पर, मतलब डिजराइल के कहने पर जो है अफगानिस्तान के प्रति अग्रसर नीति अपनाई, मतलब युद्ध की तुरंत नीति अपनाई। हालांकि इसको कोई ज्ञान नहीं था वहाँ की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि का, वहाँ की क्षेत्रीय पृष्ठभूमि से जो है परिचित नहीं था, इसलिए जो है फॉरवर्ड पॉलिसी अपनाई, युद्ध किया और परंतु इस युद्ध में भी जो है इसको पूर्णतः सफलता प्राप्त नहीं हो सकी। ये हम चर्चा करेंगे अलग से टॉपिक में जब हम पढ़ाएंगे, यहाँ बस इतना ही देखना है। ये युद्ध जो है भारतीय धन से लड़ा गया, हालांकि यह जो है ब्रिटिश धन से लड़ा जाना चाहिए था, क्योंकि उन्हीं के साम्राज्य विस्तार के लिए था, भारतीयों को इसका कोई लाभ नहीं था। देखिए इसके अलावा एक और भारत विरोधी कार्य है, वह है वैधानिक लोक सेवा आयोग, लोक सेवा की शुरुआत 1879 में। देखिए अठारह सौ तिरपन के चार्टर एक्ट में यह प्रावधान किया गया था कि जितने भी सिविल सेवक हैं उनकी नियुक्ति एक प्रतियोगी परीक्षा के माध्यम से होगी, परंतु लिंटन ये मानता था कि भारतीय सिविल सेवा को ज्वाइन करने के लायक नहीं है, तो इसलिए इसने ऑप्शन ये एक रखा वैधानिक लोक सेवा की शुरुआत की। इसमें क्या होता था कि भारत मंत्री और वायसराय, मतलब सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो था, जो लंदन में बैठता था, और गवर्नर जनरल अर्थात वायसराय जो था, वो जिन व्यक्तियों को सिलेक्ट करेंगे वही व्यक्ति सिविल सेवा के रूप में सिविल सेवा के पद पर कार्य करेंगे भारत में। देखिए यह भी जो है घृणित कार्य था, भारतीयों को नकार दिया गया था, उनकी योग्यताओं को अस्वीकार कर दिया गया था। इसके अलावा जो कुछ बचे कुचे सिविल सेवक थे उनको रोक दिया गया कैसे परीक्षा में बैठने से। देखिए सिविल सेवा परीक्षा की जो उस दौरान आयु होती थी वो मैक्सिमम आयु होती थी, अधिकतम आयु 21 वर्ष। अब 21 वर्ष में स्नातक होता था वो दे देता था। अब इसने ये क्या किया कि यह अधिकतम आयु 21 वर्ष से घटाकर 19 वर्ष कर दी। अब इसका भी दुष्परिणाम हुआ, एक तो परीक्षा अंग्रेजी में होती थी, भारतीय विद्यार्थी जो होते थे या जो प्रतियोगी होते थे उनके लिए भी मुश्किल कार्य था। दूसरा 19 वर्ष की अवस्था तक वो लगभग तैयार नहीं हो पाते थे, जबकि जो ब्रिटिशर्स थे वो इन दोनों ही कंडीशंस को फुलफिल करते थे। और ये देखने को मिला, ये प्रभाव देखने को मिला कि जो ज़्यादा सिविल सेवक थे वो अपॉइंट हुए ब्रिटिशर थे। हालांकि इतने नहीं होते थे पहले भी भारतीय, परंतु जो कुछ होते भी थे वो भी जो है रुक गए।
देखिए, इन कार्यों से देखा जाता है कि भारत में जो राष्ट्रवाद की जो प्रगतिशील प्रक्रिया थी वो तेज हो गई। अब देखिए, प्रगतिशील प्रक्रिया तेज हुई है, पहले सामान्य गति से चल रही थी, फिर द्रुत अवस्था में आ गई, एकदम से तेज हो गई। इसलिए जो लिंटन है, लिंटन प्रथम है, उन्हें जो है भारत में राष्ट्रवाद का उत्प्रेरक कहा जाता है। देखिए, आप ये एक समीकरण के माध्यम से देख सकते हैं, राष्ट्रवाद सामान्य गति से चल रहा था अठारह सौ छिहत्तर से पूर्व, परंतु जब लिंटन आए अठारह सौ छिहत्तर से 80 के मध्य यहाँ पे, तब जो है राष्ट्रवाद की जो गति थी या राष्ट्रवाद का जो मार्ग था वो तेजी से प्रशस्त हुआ। यही कारण है कि लिंटन को भारत में राष्ट्रवाद का उत्प्रेरक कहा जाता है। मित्रों, आज का टॉपिक इतना ही था। यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। और जो है यूपीएससी या स्टेट पीएससी के संबंध में आप कोई भी सलाह सुझाव देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत, महाशक्ति भारत।